हेलो फ्रेंट्स आज की वडियो मैं आपको बताऊं कि इस तरीके से आप अपना वाट्सप चैट को बैकप कर सकते हो इसके लिए आपको वाट्सप ओफिशियल एप को उपन कर देना है उपन करने बाद यहां पर आपको अपका मैसेज यस तो हो जाता है तो यहां पर आपको टॉप पे थ्री डॉट वाले एक ओप्सन देखने को मलता है राइड साइड पे तो आपको इस थ्री डॉट वाले ओप्सन पर क्लिक कर देना है इसके बाद यहां पर आपको सेटिंग्स वाले एक ओप्सन आ जाएगा तो आपको इस सेटिंग्स वाले ओप्सन पर क्लिक कर देना है सेटिंग्स इसके बाद यहाँ पी आपको chats वाला एक option देखने को मलता है तो आपको chats वाले option पर click कर देना है इसके बाद यहाँ पी आपको नीचे scroll कर देना है यहाँ पी आपको एक option देखने को मलता है chat backup तो आपको chat backup वाले option पर click कर देना है इसके बाद यहाँ पी आपको एक option देखने को मलता है back up to google drive तो आपको इस वाले option पर click कर देना है इसके बाद यहाँ पी आपको भहुत सरे option देखने को मलता है back up to google drive यहाँ पी आपको first option है never only when I tap back up एक है daily, weekly, monthly तो यहाँ पी आपको कोई भी एक option पर select कर सकती हो तो इसके बाद यहाँ पी आपको google account add करने का option दिया है आप कोई भी एक gmail id select कर सकते हो तो इस पर click कर देना है यहाँ पी मैं select कर देता हूं यह वाला gmail id तो आप वह gmail id select करना जिसका password आपको याद है तो इस पर select कर दिया हूं तो यह select हो चुका है तो backup process start करने के लिए यहाँ पे आपको इस backup वाले option पर click करना है उससे पहले यहाँ पे आपको include videos on कर लेना है और backup using cellular भी on कर देना है इससे क्या होगा कि आपका videos भी backup हो जाएगा ठीक है तो backup करने के लिए यहाँ पे आपको एक green पे लिखाया है backup तो आपको इस backup वाले option पर click कर देना है आपका backup होना start हो जाएगा तो जैसी आप click कर होगे तो backing up messages notification आ जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा 2MB size का messages WhatsApp का backup होना start हो गया है Google Drive पे तो 100% हो चुका है तो हमारा backup process complete हो चुका है इसके बाद अभी हम WhatsApp को uninstall कर देंगे uninstall so friends हमारा WhatsApp uninstall हो चुका है अभी मैं इसको download करके दिखाता हूं WhatsApp install अभी मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से आप अपना WhatsApp chat restore कर सकते हो इस हमारा WhatsApp messenger install हो चुका है scan हो रहा है तो अभी हम इसको open कर लेते अभी मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से आप अपना WhatsApp चैट को recover कर सकते हो तो यहां पर आपको इस पर सेट कर देना है agree and continue इसके बाद यहां पर आपको WhatsApp नंबर एंटर कर देना है ठीक है next इसके बाद यहां पर आपको looking for backup आ जाएगा तो यहां पर आपको इसके बाद यहां पर आपको restore वाला option देखने को मिलता है तो आपको restore वाले option पर क्लिक कर देना है आपका messages restore होना start हो जाएगा तो यहां पर आप देख सकते हो preparing to restore messages so friends हमारा WhatsApp messages restore हो रहा है 24% 100% इसके बाद यहां पर आपको simply next वाले option पर क्लिक कर देना है नाम दे देना है profile के लिए next restoring media so friends देख सकते हो हमारा chat history वापस आ चुका है यहां पर आप देख सकते हो images वही है रेंको सिंग ने 666 मा रहा था देखिए images भी है और यहां MS होनी भी है so friends इसी तरीके से आप अपना WhatsApp chat backup कर सकते हो मुझकझक जाओ यहां कर दो यहां करो करदेन